congress की UP Jodo Yatra का बीस दिसंबर को आगाज होने जा रहा है, जिसको लेकर कयासों का दौर जारी है। इस बीच इस यात्रा को लेकर बीते दिन छत्तीस सदस्यीय कमेटी का गठन किया गया। बता दें, कांग्रेस की यात्रा को परिवर्तन यात्रा भी कहा जा रहा है। ये बीस दिसंबर को वेस्ट यूपी के सहारनपुर जिले से निकलकर मुजफ्फरनगर, बिजनौर, अमरोहा, मुरादाबाद, रामपुर, बरेली, लखीमपुर खीरी, फिर सीतापुर को कवर करेगा। यात्रा बीस दिनों तक चलने की उम्मीद है और पंद्रह जनवरी को इसका समापन होगा। इस यात्रा के बारे में कांग्रेस का कहना है कि इस यात्रा का टारगेट ये है कि अधिक से अधिक लोग इस यात्रा में भाग लें। वर्तमान सरकार जनता की नहीं सुनती। यूपी में किसान और युवाओं को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, जबकि मुस्लिम समुदाय को अलग अलग जगहों से हमलों का सामना करना पड़ रहा है। इसलिए यात्रा के दौरान हमारा ध्यान उन वर्गों पर ही रहेगा। उधर इससे पहले कांग्रेस की ओर से कई जिलों को कवर करने के लिए ग्यारह सचिवों की भी नियुक्ति की गई थी। संगठन महासचिव अनिल यादव की माने तो करीब बीस से बाईस दिन तक चलने वाली ये पद यात्रा ग्यारह जिलों से होकर गुजरेगी। इस यात्रा के जरिए करीब पंद्रह लोकसभा कवर की जाएगी। गंगोह से सूफी संत हजरत कुतुबे आलम की दरगाह पर चादर भी चढ़ाई जाएगी। वहीं गंगोह से निकले इस यात्रा को सीतापुर स्थित तीर्थ स्थल पर समाप्त करने की भी बात कही जा रही है। यात्रा के दौरान जनसभाएं करके जनता की समस्याओं को उठाया जाएगा और आम लोगों को पार्टी से जोड़ने पर फोकस किया जाएगा। इसके अलावा यात्रा की कमेटी की ओर से राहुल गांधी और प्रियंका गांधी समेत कई बड़े नेताओं को भी न्योता भेजा गया है। हालांकि अभी उनके आने की उम्मीद बहुत कम है। गौरतलब है कि bharat jodo yatra की तर्ज पर कांग्रेस यूपी को जोड़ने निकली है। पांच राज्यों का विधानसभा चुनाव संपन्न होने के बाद कांग्रेस ने यूपी में सक्रियता बढ़ा दी। यूपी जोड़ो यात्रा के प्रथम चरण का आगाज बीस दिसंबर से होगा। सहारनपुर से निकलकर यूपी जोड़ो यात्रा का काफिला पंद्रह जनवरी को समाप्त होगा। यूपी जोड़ो यात्रा का पहला चरण लगभग सवा चार सौ किलोमीटर का होगा। कांग्रेस के कार्यकर्ता रोजाना लगभग बीस से बाईस किलोमीटर का सफर तय करेंगे। वहीं सीतापुर में मकर संक्रांति के अवसर पर यूपी जोड़ो यात्रा का समापन होगा।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए news चौबीस।